तो दोस्तों, आप सभी का Loan Ki Baatein यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। अगर आप लोगों ने टाइटल के ऊपर देख लिया होगा कि अगर आपने लोन जमा करवा दिया, अगर आपने किस्त जमा करवा दी, अगर फिर भी वहां पर CIBIL score के अंदर आपको ड्यू नजर आ रहा है, आपने लोन जमा करवा दिया, पूरा कंप्लीट जमा करवा दिया, आपने एनओसी भी ले ली है, फिर भी अगर आपको credit score के अंदर आपको pending बता रहा है, ड्यू बता रहा है, तो चिंता मत करिए। आज मैं इस video में आपके सारे डाउट क्लियर कर दूंगा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमारे चैनल के ऊपर आपको जितनी भी बातें बताई जाएगी वो पक्का एक्सपीरियंस के साथ में आपको सारी बातें यहाँ पर शेयर करता हूँ। दोस्तों देखिए, हम अपने बिंदु के ऊपर आते हैं, सीधा सीधी बात, नो बकवास। अगर आप लोगों ने अपना लोन जमा करवा दिया है, जैसे मान लीजिए सपोज कीजिए आपने अपना लोन पंद्रह तारीख को जमा करवाया और आप लोग अपना अपना CIBIL अगर आप तुरंत देखेंगे या पंद्रह दिन बाद में भी अगर आप लोग अपना CIBIL देखेंगे तो भी आप लोगों को वहां पर लोन ड्यू ही बताएगा। हाँ, अगर आप लोग नया लोन लेना चाहते हैं तो आप चिंता ना करें, उस credit score की अपडेट हो जाएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला आपको। वहां पर आपको चिंता ना करें, वो लोन वाले खुद जो आपके लिए नया लोन सैंक्शन करेंगे वो पूरा आपके एनओसी और आपका लोन का स्टेटमेंट देके आपको वहां पर वेरीफाई कर देंगे। ठीक है दोस्तों, क्योंकि एक हमारे पास में कमेंट आया था कि सर मेरा अभी credit score में pending बता रहा है, अभी मैंने पांच दिन पहले लोन जमा करवाया है, तो आप चिंता ना करिए, ये बात आप पूरी बता दीजिए, इसका सोल्यूशन हो जाएगा मित्रों। ठीक है, लेकिन एक बात और मैं आपको बता दूं, अगर फिर भी वहां पर अगर आपको लग रहा है कि भैया काफी दिन हो गए हैं अभी तक बदलाव नहीं हो रहा, तो उसके लिए हमारे चैनल के ऊपर आपको video मिल जाएंगे। मोस्टली क्या होता है, इसमें अपडेट होने में पैंतालीस से साठ दिन का समय लगता है और अगर केसेस ज़्यादा होते हैं तो यह समय नब्बे दिन तक भी जा सकता है। तो आप घबराइएगा नहीं इस बात के लिए। अगर आपने लोन जमा करवाया तो निश्चिंत रहिए, credit report के अंदर अपडेट करना आपका अधिकार है। वो बैंक या कंपनी, एनबीएफसी कंपनी अपडेट करके देगी, नहीं देगी तो आप लोग उसके पीछे डंडा लगा देना दोस्तों।